Hello everyone, welcome to GNB HONS CLASSES। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे जीन रेगुलेशंस के बारे में। सबसे पहले देखिए कि जीन क्या होता है आपको पता होगा। जैसे कि हमारे सेल्स के अंदर न्यूक्लियस होता है, यानी कि यूकैरियोटिक सेल्स की बात करेंगे, न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के अंदर आपको पाया जाता है क्रोमोजोम, ठीक है ना। अच्छा, जो क्रोमोजोम होता है वो कैसे बना हुआ है? डीएनए से, ठीक है। डीएनए एंड हिस्टोन प्रोटीन मिलने के बाद ये बनाते हैं। जीएनए डीएनए की जिस पर्टिकुलर हिस्सा, ठीक है ना, ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा डीएनए, डीएनए की मान लीजिए इस पर्टिकुलर हिस्सा से कोई भी कैरेक्टर के लिए यदि आपकी जीन है, यानी कि कोई भी कैरेक्टर के लिए, जैसे मान लीजिए आपकी हाइट के लिए, हाइट के लिए क्या होगा, इस पर्टिकुलर हिस्सा से आरएनए बनेगा और आरएनए से प्रोटीन बनेगा, तो उसको हम क्या कहेंगे, जीन कहेंगे। यदि जीन की हम डेफिनेशंस देखेंगे तो क्या होता है, the functional part of the DNA is known as the gene, ठीक है, the functional part of DNA, ठीक है। तो फंक्शनल पार्ट का मतलब होता है कि जो एक्सप्रेस हो रहा है, इसका मतलब है कि डीएनए के जिस हिस्सा से आरएनए बन रहा है, आरएनए से प्रोटीन बन रहा है, उसको हम जीन कहेंगे। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेटमेंट आता है कि जीन रेगुलेशंस। रेगुलेशंस का मतलब क्या होता है समझिए। रेगुलेशन कोई भी चीज़ों को रेगुलेट करने की मतलब है कि आप जब चाहोगे तो वो चीज़ें होगा, आप नहीं चाहोगे तो नहीं होगा। जैसे कि मैंने आपको बताई थी कि जैसे हमारे अभी गर्मी की मौसम चल रहा है, जो फैन चलता है ना घर में, तो फैन में एक रेगुलेटर होता है, तो फैन को रेगुलेट करने के लिए वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे करके होता है। तो आप जब चाहोगे उनकी स्पीड को इंक्रीज बढ़ा भी सकते हो, घटा भी सकते हो, डिक्रीज भी कर सकते हो, समझ रहे हो ना। तो इसलिए हम जब चाहते हैं वो करते हैं। तो इसी तरीके से यदि हम चाहेंगे कि डीएनए से आरएनए बने और आरएनए से प्रोटीन बने तो होगा, यदि हम नहीं चाहेंगे तो नहीं होगा, ठीक है ना। मतलब कि सेल यदि नहीं चाहेगा नहीं होगा और सेल चाहेगा तो होगा, ठीक है। हमारे बॉडी के अंदर ये चीज़ें की बहुत सारे ज़रूरत होता है। जैसे कि मान लीजिए हमारे क्या होता है स्पेसिफिकली यदि हम बात करेंगे, मान लीजिए आपने बहुत ज़्यादा फिलहाल मतलब कि शुगर कंज्यूम किया है, ठीक है ना, चीनी या कोई जिलाबी हो गया, कुछ ऐसे कंज्यूम किया है, तो उस पर्टिकुलर टाइम पे क्या होता है, हमारे बॉडी के अंदर इंसुलिन की ज़रूरत होता है, ताकि ब्लड के अंदर जो शुगर होता है उसको वो सेल के अंदर एंट्री करवाने के लिए। तो उस पर्टिकुलर हिस्से के टाइम पे क्या होना चाहिए, इंसुलिन बनाने वाले जो इंसुलिन एक प्रोटीनियस हार्मोन होता है, डीएनए के जिस हिस्सा के अंदर वो चीज़ें होते हैं वहाँ से आरएनए बनेगा, वहाँ आरएनए से प्रोटीन बनेगा, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें होता है। यदि हम बात करेंगे, मान लीजिए चार पाँच घंटा गुजर गया, उसके बाद ज़्यादा इंसुलिन सिक्रेशन होने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो उस टाइम क्या करना चाहिए, उस चीज़ों को साइलेंट करना चाहिए, मतलब उसको एक्सप्रेस नहीं करना चाहिए, ठीक है। आई होप आपको क्लियर होगा कि कब एक्सप्रेस करना चाहिए, कब नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए हम उसको बोलते हैं जीन रेगुलेशंस।
तो ऐसे बात करेंगे कि when there is a control for the expression और inhibition of a particular gene in a particular condition is known as gene expressions. क्योंकि डीएनए की कुछ ऐसा ऐसे हिस्सा होता है जो कि परमानेंटली, अ, मतलब इनएक्टिव रहता है, उसको हम हेटेरोक्रोमाटिन कहते हैं, ठीक है ना। हेटेरोक्रोमाटिन हम कहते हैं, कभी भी एक्टिव नहीं होगा, यानी कि कभी भी डीएनए से आरएनए नहीं बनेगा, प्रोटीन नहीं बनेगा। लेकिन कुछ हिस्सा ऐसे होता है जो कि यूक्रोमाटिन होता है, यूक्रोमाटिन जो भी, जो कि क्या करता है, कुछ जब भी कभी-कभी ऑफ हो जाता है, कभी-कभी ऑन हो जाता है, ठीक है ना, उसको ही हमको रेगुलेशन करने की जरूरत होता है। In this process stimulate the expression of, जब भी चाहिए, जब जरूरत है तो स्टिमुलेट करेगा कि तुम बन जाओ, ठीक है ना, sudden gene, and inhibit that of the other gene expression is called regulation of gene expressions. तो उसको हम बोलते हैं regulation of the gene expressions. Regulation of gene expression हम प्रोकैरियोटिक के अंदर भी देखेंगे एंड यूकैरियोटिक के अंदर भी देखेंगे। तो अलग-अलग क्यों देख रहे हैं, देखिए जो prokaryotes होते हैं, prokaryotes मतलब है कि बैक्टीरिया वगैरह, यानी कि जिसकी सेल के अंदर आपको न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ऐसे कोई स्ट्रक्चर देखने को नहीं मिलेगा, जो सिंपल सा स्ट्रक्चर होते हैं उसको हम प्रोकैरियोट कहते हैं। तो उनकी जो साइटोप्लाज्म होता है, सेल की साइटोप्लाज्म में आपको ने-, डीएनए देखने को मिलेगा। उनका डबल स्ट्रैंडेड होता है एंड सर्कुलर डीएनए होता है। लेकिन हम लोग जैसे हो गए, हम eukaryotes हो गए, हमारा न्यूक्लियस एक पाया जाता है, न्यूक्लियस के अंदर डीएनए होता है, डबल स्टैंडर्ड है लेकिन लीनियर है, ऐसे स्ट्रेट आपको नजर आ रहा है, और उनका सर्कुलर होता है, ठीक है। अच्छा, तो होता क्या है, प्रोकैरियोटिक के बारे में पहले हम बात कर लेंगे। उनकी साइटोप्लाज्म में सारे चीज़ें हो रहा है क्योंकि उनका तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ही नहीं है। तो जब भी डीएनए से आरएनए बनता है उस प्रोसेस को हम हमेशा बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन, जिस प्रोसेस डीएनए से आरएनए बनना प्रोसेस को। उनका क्या होता है, जब भी आरएनए बनेगा ना, मान लीजिए ये डीएनए है और यहाँ से आपके आरएनए बन रहा है, इस साइड में आरएनए के फाइव प्राइम एंड, अ, निकल आएगा, आने के बाद इमीडिएटली क्या होता है, राइबोसोम आके यहीं पे बैठ जाएगा, ठीक है ना। तो उनका क्या होता है, को ट्रांसक्रिप्शनल ट्रांसलेशन, यानी कि ट्रांसक्रिप्शन भी चल रहा है, ट्रांसलेशन भी चल रहा है। तो उनके केस में यदि हम जीन को एक्सप्रेस करने के लिए रोकेंगे तो ट्रांसक्रिप्शन होने से पहले वो चीज़ों को हमको रोकना पड़ेगा। आए ना बात समझ में? क्यों? क्योंकि आ-, एक बार आरएनए बन गया ना, आरएनए कंप्लीट नहीं बना है, उनका जो छोटा सा एंड बाहर निकल आ रहा है उसमें राइबोसोम जाके चिपक जाएगा, तो आप उसको कंट्रोल कैसे करोगे? एक बार ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट हो गया ना, प्रोटीन बनेगा ही बनेगा। तो इसलिए क्या होता है, उनकी ट्रांसक्रिप्शन लेवल पे हमको चीज़ों को रोकना है यदि हम चाहते हैं कि उनका जीन रेगुलेशन करना है, ठीक है। अच्छा, यूकैरियोटिक की बात करेंगे। देखिए हमारे केस में हमारे क्या होता है कि न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर ही तो आप, आपको पता होगा क्रोमोसोम होता है, जिसको जो कि डीएनए एंड हिस्टोन प्रोटीन से बना हुआ है। डीएनए से आरएनए बनेगा, उस प्रोसेस को हम ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। और हमारे जो डीएनए होता है ना, एकदम बहुत लंबी सी डीएनए होता है, लेंथ बहुत ज़्यादा है, और डीएनए के सारे पार्ट एक्सप्रेस नहीं करता है, कुछ हिस्सा ऐसे होता है एक्सप्रेस नहीं करता है, उसको हम इंट्रोन कहते हैं।
तो उस केस में क्या होगा देखिए, तो डीएनए से आरएनए बन गया, ये न्यूक्लियस के अंदर बन रहा है। आरएनए बनने के बाद आरएनए के अंदर कुछ मॉडिफिकेशंस होता है। मॉडिफिकेशंस क्या होता है, क्योंकि देखिए डीएनए न्यूक्लियस के अंदर एक अलग से एनवायरनमेंट है, उसको हम न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं। और साइटोप्ला ये न्यूक्लियस को छोड़ने के बाद जो हिस्सा होता है उसको हम साइटोप्लाज्म कहते हैं, ठीक है ना। अच्छा, तो आरएनए जो होगा उसमें बहुत सारे चेंजेस होता है। एक होता है स्प्लाइसिंग, जो अनवांटेड चीज़ें होता है, मान लीजिए ये पूरा का पूरा आरएनए है, ये ये ज़रूरत पार्ट होता है जिसको हम एक्सोन कहते हैं, यानी कि इस पार्ट से प्रोटीन बनेगा। ये इंट्रोन होता है, यहाँ से नहीं बनेगा। तो सबसे पहला स्टेप्स में उनका इंट्रोन रिमूव होता है, एक्सोन ऐड होता है। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं स्प्लाइसिंग, ठीक है। अच्छा, बनने के बाद आरएनए जो बनेगा ना, ये अपनी सिर में, मतलब कि five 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 prime end में एक कैप लगा के आएगा। क्यों? क्योंकि उनको साइटोप्लाज्म को आना है, साइटोप्लाज्म के लिए वो नया चीज़ है। हो सकता है कुछ न्यूक्लियस, न्यूक्लियस का मतलब है कि ऐसा एंजाइम जो कि तोड़ सकता है डीएनए और आरएनए को, तो शायद उसको तोड़ देंगे, तो इसलिए वो सिर में कैप लगा के आता है, उसको बोला जाता है five prime seven methyl guanosines cap होता है फाइव प्राइम पे। और उनकी टेल में बहुत सारे एडेनाइल भी जुड़ता है जिसको हम बोलते हैं पॉली एडेनाइलेशंस, यानी कि थोड़े बहुत मॉडिफिकेशन होने के बाद वो क्या करेगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को क्रॉस करके साइटोप्लाज्म्स को आएगा। समझ में आ रहा है ना? तो हम चाहेंगे तो एक तो पहला तो ट्रांसक्रिप्शन लेवल में रोक सकते हैं, चाहेंगे तो यहाँ से उसको आरएनए ही बनाने नहीं देंगे, ऐसे भी कर सकते हैं। मान लीजिए आरएनए बन गया, उसकी जो मॉडिफिकेशन चल रहा है यानी कि स्प्लाइसिंग हो रहा है, उनकी सिर में कैप लग रहा है, उनकी पेच पूंछ में टेल लग रहा है, उसको भी हम रोक सकते हैं। या तो जब ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को क्रॉस करके आ रहा है उसको आने ही नहीं देंगे, वहां पे भी हम रोक सकते हैं। समझ रहे हो ना? अच्छा, यदि मान लीजिए आ भी गया, हम उसको क्या करेंगे, ट्रांसलेशन कर, को भी रोक सकते हैं। क्यों? क्योंकि उसको आने आएगा, आने के बाद यहाँ पर राइबोसोम्स होता है साइटोप्लाज्म में, कुछ राइबोसोम्स तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ अटैच होके पाया जाता है, उसको रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहेंगे, कुछ फ्री होते हैं। तो राइबोसोम की स्मॉलर सब यूनिट्स आके उसके साथ जुड़ ना जाए, इसलिए भी हम कुछ करते हैं, ठीक है। तो इसलिए यूकैरियोटिक के केस में आपको डिफरेंट डिफरेंट स्टेज के अंदर जीन को हम रेगुलेशन कर सकते हैं, यानी कि उनके एक्सप्रेशन को चाहेंगे तो रोक सकते हैं और नहीं चाहेंगे तो नहीं रोक सकते हैं। समझ में आए ना बातें? ठीक है। अच्छा, तो लेकिन प्रोकैरियोटिक के केस में आपको सिर्फ और सिर्फ ट्रांसक्रिप्शन होने से पहले वो चीज़ों को रोकना है, नहीं तो नहीं, ठीक है। अच्छा, तो देखिए हम बात करेंगे, जैसे मैंने बात की थी steps of gene regulation, there is different steps होता है gene regulation prokaryote and eukaryotic के लिए। तो gene regulation in eukaryotic की बात करेंगे, हाँ, eukaryotic cell contains full set of Genes which is necessary for the development, क्योंकि कोई भी हमारे बॉडी ग्रोथ के लिए, कुछ भी चीज़ें के लिए जीन की एक्सप्रेशन होना जरूरी है, हमेशा जीन एक्सप्रेस हो रहा है। जैसे आपने देखा होगा आ, कुछ लोग जो हेयर स्ट्रेटनिंग कर लेते हैं ना, नॉर्मली जो इसका कर्ली हेयर होता है, कर्ली मतलब मैगी नूडल जैसे इस तरीके से हेयर होता है, उसको हम कर्ली हेयर कहते हैं। कर्ली हेयर होता है वो स्ट्रेट कर लेते हैं, क्यों? क्योंकि उनको यदि माइल्ड हम हीट प्रोवाइड करेंगे और कुछ केमिकल्स ऐड करेंगे तो ये स्ट्रेट हो जाएगा। स्ट्रेट होता है क्या हमेशा हमेशा के लिए हो जाता है? नहीं, तो उनका कुछ ड्यूरेशन होता है, छः महीने के लिए, एक साल के लिए या दो महीने के लिए, इस तरीके से होता है। वो केमिकल्स की आ, उसके ऊपर डिपेंड करेगा। तो फिर जब भी नया हेयर आता है वो फिर कर्ली ही आता है, क्यों? क्योंकि उन बंदा की जो हेयर बनाने के लिए जो जीन होता है उसमें सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड्स ज़्यादा आपको दिखने को मिलेगा। जब भी इस प्रोटीन के अंदर सल्फर कंटेनिंग यानी कि मेथियोनिन सिस्टीन, मेथियोनिन सिस्टीन ज़्यादा देखने को मिलेगा, वो आपस में क्या करेंगे, डबल बॉन्ड बना लेंगे। तो इसलिए हेयर क्या हो जाता है, जो नया हेयर आएगा, जो पुराने मतलब कि जो प्रेजेंट था उसको तो हम आउटसाइड से कुछ केमिकल्स दिया और हीट प्रोवाइड किया, उसका जो डबल मतलब कि जो इस तरीके से बॉन्ड है वो ब्रेक हो गया, तो इसलिए स्ट्रेट हो गया। लेकिन जो नया बनेगा उनकी जीन के अंदर तो हमने तो कोई चेंज नहीं लाया है ना, तो वो अभी भी सही सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड्स वाला जीन बनाएगा। क्यों? क्योंकि उनके डीएनए के अंदर वही चीज़ लिखा है, यहाँ पर सिस्टीन जुड़ना है, मेथियोनिन जुड़ना है, तो जब भी नया बनेगा फिर उनकी हेयर कर्ली हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, however all the genes do not function the same time, हमेशा के लिए हर कोई जीन एक्सप्रेस होगा ऐसा कोई नहीं होता है। अदर जीन्स रिमेन इनएक्टिव, कुछ केस में कुछ जीन एक्टिव होता है, कुछ इनएक्टिव होता है। Expression of eukaryotic gene are a tightly regulated process, एक रेगुलेटेड प्रोसेस होता है। देखिए तो हम पहले हम यूकैरियोटिक के बारे में बात कर लेंगे। जैसे देखिए जीन साइलेंसिंग होता है, हम ट्रांसक्रिप्शन लेवल में रोक सकते हैं, यानी कि डीएनए से आरएनए बनाने नहीं देंगे। Post transcription level, post transcriptional level जैसे मैंने बात की थी कौन सी होगा, यानी कि उनका जो प्रोसेसिंग चल रहा था, प्रोसेसिंग का मतलब है कि स्प्लाइसिंग चल रहा था, उनका कैपिंग चल रहा था सिर में, है ना, और उनकी टेलिंग यानी कि पॉलीएडनाइलेशन चल रहा था, तो उस केस में हमने उसको रोक सकते हैं, या तो नहीं उनके ट्रांसपोर्ट को। ट्रांसपोर्ट का मतलब है कि जैसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को क्रॉस करके साइटोप्लाज्म को ना आ सके, उसको भी हम रोक सकते हैं। फिर नहीं तो हम regulation at the translation level यानी कि ट्रांसलेशन करने नहीं देंगे। और एक चीज़ होता है पोस्ट ट्रांसलेशनल रेगुलेशन, यानी कि ट्रांसलेशन भी हो गया, हम प्रोटीन के अंदर थोड़े बहुत मॉडिफिकेशन आता है, कहीं पे आपको फॉस्फेट जुड़ाना है, ठीक है ना, उस तरीके से चीज़ें मॉडिफिकेशन होता है, उसको भी हम रोक सकते हैं फंक्शनल प्रोटीन बनाने के लिए। तो इस तरीके से रेगुलेशंस होता है आपकी यूकैरियोटिक के अंदर। तो वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखिए कि जीन साइलेंसिंग, जीन साइलेंसिंग जो होता है ये क्रोमेटिन के लेवल पे होता है। जीन साइलेंसिंग समझने से पहले थोड़ा आप ना डीएनए के स्ट्रक्चर के बारे में देख लीजिए। हमारे जो यूकैरियोटिक सेल्स होता है, ह्यूमन की बात करेंगे तो हमारे न्यूक्लियस के अंदर 2.2 मीटर लेंथ की डीएनए होता है। इतने लंबे डीएनए, समझ रहे हो ना कितना 2.2 मीटर मतलब है कि जैसे हम सलवार की कपड़ा देते हैं ना दर्जी को सिलाई करने के लिए या साठ की, इतने लंबे डीएनए होता है। इतने लंबे डीएनए सेल की फिर न्यूक्लियस के अंदर, सेल तो ऐसे नेकड है में आपको देखने को नहीं मिलता है, फिर न्यूक्लियस के अंदर रहेगा। कैसे रहेगा? उसको पैकेजिंग किया जाता है, ठीक है ना। जैसे क्या होता है, जो सुई आता है मून कंपनी, आपने देखे होंगे जो सिलाई करने के लिए एक इस तरीके से एक वाइटिश बंडल आता है, उसके चारों तरफ ऐसे लिपटा हुआ है, ठीक है ना। इसी तरीके से एक प्रोटीन होता है जिसका नाम है हिस्टोन। हिस्टोन प्रोटीन के चारों तरफ डीएनए इस तरीके से आ, क्या हुआ है, रैपिंग हुआ है, है ना, लिपटा के रहा है। तो ये जो हिस्टोन है ये एक पॉजिटिवली चार्ज अमीनो एसिड्स होता है। क्यों? क्योंकि डीएनए आपकी नेगेटिव चार्ज है, डीएनए के पास फॉस्फेट होता है, इसलिए डीएनए नेगेटिवली चार्ज है, ठीक है ना। और हिस्टोन आपकी पॉजिटिवली चार्ज होता है। हिस्टोन कुछ इस तरीके से हो जाए H two A, H two B, H three, H four, इस तरीके से हिस्टोन होता है और डीएनए ऐसे उसको रैपिंग करके रहेगा और फिर और ज़्यादा कंडेंस हो जाएंगे, है ना। एक, एक उसको हिस्टोन प्लस डीएनए को एक को हम बोलते हैं न्यूक्लियोजोम, ये एक न्यूक्लियोजोम्स होता है, ठीक है ना। ये इस तरीके से फिर छोटे छोटे न्यूक्लियोजोम आपस में कंडेंस हो जाएंगे। इस तरीके से वो रैपिंग होते हुए कंडेंस डिकंडेंस होते हुए आपको क्रोमोजोम नजर आता है। क्लियर हुआ ना? आपने जैसे धागा सुई को हमने क्या करते हैं, लिपटा के रखते हैं, इसी तरीके से आपको देखिए ना उस वो जितने भी थ्रेड होता है यानी कि धागा होता है, इसका आप निकाल दोगे तो कितने लंबे हो जाएगा, आपकी घर आपकी पड़ोसी के घर मतलब पूरा का पूरा कॉलोनी कवर कर लेगा, लेकिन आपके घर की कोई कोने पे वो पड़ा है। तो इसी तरीके से डीएनए भी इस तरीके से रैपिंग होके पाया जाता है। जब भी हमको क्या करना है, डीएनए से आरएनए बनाना है, तो प्रोसेस थोड़ा समझिए कि डीएनए से आपको आरएनए बनाना है, यानी कि उसका मतलब क्या है, डीएनए के अंदर जो भी इंफॉर्मेशंस है आपको क्या करना है, आरएनए के अंदर कॉपी करना है। तो यदि वो टाइटली ऐसे पैकेज रहेगा, क्या हम उसको कॉपी कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। तो कुछ ऐसा मॉलिक्यूल्स होते हैं उनकी जो टाइट पैकेजिंग को और ज़्यादा टाइट कर देते हैं, कुछ ऐसे होते हैं उनकी टाइट पैकेजिंग को लूज कर देते हैं। जब लूज करेंगे तब क्या होगा, expression होगा, यानी कि आरएनए बनेगा, यानी कि ट्रांसक्रिप्शन होगा, यानी कि जो टाइटली पैक्ड है और ज़्यादा मान लीजिए टाइट हो जाएगा तो क्या होगा, और अच्छे से टाइट हो जाएगा तो कॉपी कैसे होगा। मान लीजिए कोई एक पेपर के अंदर ऐसे कुछ लिखा है, ठीक है ना, ए बी सी डी लिखा है, मैं बोलूँगी क्या लिखा है, आप आराम से पढ़ लोगे, लेकिन वही पेपर को यदि मैं फोल्ड कर दूंगी कैसे आप पढ़ोगे, ठीक है। तो इसी तरीके से यदि और ज़्यादा टाइटली पैक्ड हो जाएगा, हम कैसे उसको रीड करेंगे, ट्रांसक्रिप्शन नहीं हो पाएगा। तो इसलिए हम देखेंगे क्रोमेटिन लेवल में हम कैसे ट्रांसक्रिप्शन करेंगे। देखिए तो स्पेसिफिकली Gene silencing is the epigenetic modification of gene expression होता है। डीएनए मिथाइलेशन प्रोसेस में हम उसको करेंगे, यानी कि एक मिथाइल ग्रुप हम उसमें ऐड करेंगे, ठीक है। अच्छा, एडिशन ऑफ ए मिथाइल ग्रुप, जैसे आपने पढ़े हैं मिथाइल ग्रुप्स होता है, मिथाइल ग्रुप हम डीएनए के अंदर उसको ऐड करेंगे। ये जो मिथाइल ग्रुप होता है ये कहाँ पे ऐड होगा, सीपीजी आइलैंड, यानी कि डीएनए की वो हिस्सा होता है जहाँ इस, अ, मतलब कि साइटोसिन के बाद गुआनिन आना चाहिए। यहाँ पर जो पी होता है ना ये फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को बताता है, सी जी सी जी सी जी, मतलब इस तरीके से सीक्वेंसेस रहेगा, वहीं पे आपका क्या होगा, मिथाइल ग्रुप ऐड हो जाएगा। यदि मिथाइल ग्रुप ऐड हो जाएगा, ये क्या करेगा, methyl group suppresses the activity of the transcription, यानी कि ये क्या करेगा और ज़्यादा टाइटली पैक्ड कर देगा, ठीक है ना। जो हिस्टोन के चारों तरफ वो बाउंड होकर रहा है और ज़्यादा टाइटली पैक्ड हो जाएगा। ये टाइटली पैक्ड होगा, ट्रांसक्रिप्शन कैसे होगा, नहीं हो पाएगा। तो हमारे जो फीमेल होते हैं, ह्यूमन की जो फीमेल होते हैं, आपको पता है फीमेल में दो एक्स क्रोमोसोम पाया जाता है, ट्वेंटी टू ऑटोसोम्स तो है, दो एक्स क्रोमोसोम होता है। मेल के केस में ट्वेंटी टू ऑटोसोम्स एक्स वाई एक एक्स क्रोमोसोम होता है। फीमेल की जो सोमाटिक सेल होता है उनमें सिर्फ वन एक्स क्रोमोसोम एक्सप्रेस होता है। जर्मिनल सेल्स में दो एक्स क्रोमोसोम एक्टिव रहेगा। जर्मिनल सेल्स का मतलब है कि ओवरी की सेल्स हो, लेकिन उसके अलावा बॉडी के जितने सेल्स आप देख रहे हो सभी में एक एक्स क्रोमोसोम एक्टिव होता है और दूसरा एक्स क्रोमोसोम इन-, इनएक्टिव होता है, ठीक है, ताकि जो डोज कॉम्पेंसेशन हो सके, मेल में जितना है फीमेल में उतना रहना जरूरी है, ठीक है। अच्छा, तो डीएनए मिथाइलेशन प्रोसेस में भी हम डीएनए साइलेंसिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट देखेंगे ट्रांसक्रिप्शन लेवल में, ठीक है। ट्रांसक्रिप्शन लेवल में हम क्या करेंगे, जैसे हमने बात करेंगे कि क्रोमाटिन लेवल में हम कैसे उसको रेगुलेट कर सकते हैं, उसके बाद उनकी प्रोसेसिंग लेवल में हम कैसे उसको कर सकते हैं। देखिए क्रोमाटिन लेवल की हम बात करेंगे क्योंकि gene expression की सबसे पहला स्टेप्स होता है ट्रांसक्रिप्शन। जैसे आपको पता होगा डीएनए है, डीएनए से तो पहले आरएनए बनेगा और आरएनए एक बार बन जाए और प्रोसेसिंग होने के बाद आ जाएगा, उसके बाद प्रोटीन बनेगा। तो यदि हमको वहाँ रोकना है तो यहाँ पे रोकना है, ठीक है। अच्छा, regulated from initiation of transcription, तो क्रोमाटिन लेवल में हम कैसे करेंगे, देखिए स्पेसिफिकली यहाँ पर एस आई एसिटाइलेशंस करेंगे। जो डीएनए पाया जाता है हिस्टोन की चारों तरफ इस तरीके से डीएनए लिपटा है के रहा है, यदि आपने वहीं पे एक एसिटाइल ग्रुप ऐड हो जाएगा, एसिटाइल ग्रुप हिस्टोन के पास क्या था, आपकी पॉजिटिवली चार्ज था और डीएनए के पास नेगेटिव चार्ज थे, तो वो पॉजिटिव नेगेटिव एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे तो अच्छे से उनकी बाइंडिंग हो पा रहा था। लेकिन जब भी आपने एसिटाइल ग्रुप, अ, ऐड करोगे, एसिटाइल ग्रुप क्या करेगा, हिस्टोन से पॉजिटिव चार्ज को रिमूव कर देगा। यदि उनकी अंदर पॉजिटिव चार्ज रिमूव हो जाएगा, उनके अंदर जो बाइंडिंग था, यानी कि अपोजिट चार्ज जो एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे थे उसकी वजह से जो बाइंडिंग था, अभी क्या हो जाएगा, ये लूज हो जाएगा, बाइंडिंग लूज हो जाएगा। यदि बाइंडिंग लूज होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मतलब कि ट्रांसक्रिप्शन होगा। समझ में आ रहा है ना? अच्छा, तो हिस्टोन एसिटाइलेशन मतलब कि if the acetyl group is removed by the enzyme histone acetyl transferase, ठीक है ना। हिस्टोन एसिटाइल ट्रांसफरेज एक ऐसा एंजाइम्स होता है वो ऐड भी करता है और डी एसिटाइलेशन का मतलब कि यदि आपको वो चीज़ों को रोकना है यानी कि ट्रांसक्रिप्शन नहीं करना है तो एसिटाइल ग्रुप को आप हटा दोगे, ठीक है ना, डी एसिटाइलेज कर लोगे। करने के बाद वो क्या होगा, उनकी पॉजिटिव ग्रुप ऐड हो जाएगा तो अच्छे से बाइंडिंग होगा। यदि कुल मिला के बात यह है, यदि आपको एक्सप्रेस करना है तो एसिटाइल ग्रुप को ऐड करना है, यदि आपको एक्सप्रेस नहीं करना है तो उसको रिमूव करना है, ठीक है। देखिए लिखा है कि gene expression when acetyl group is added, acetyl group remove करेगा positive charge from the histone protein, so that that there is a decrease in interactions between DNA and histone protein. तो डीएनए एंड हिस्टोन के बीच में जो इंटरेक्शंस था वो टूट गया, अभी वो लूज हो जाएंगे, so DNA get expose and transcription occur, तो ट्रांसक्रिप्शन हो पाएगा। If the acetyl group is removed by the enzymes, enzyme यदि उसको रिमूव कर लेगा then gene expression is inhibited. यदि आपको रोकना है तो एसिटाइल ग्रुप का आपको क्या करना है, उसको निकालना है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इंटरेक्शन हम कैसे करेंगे रेगुलेटरी एलिमेंट के साथ। जैसे कि आपको पता होगा हम बात किए थे कि डीएनए की दो स्ट्रैंड होता है, फाइव प्राइम से थ्री प्राइम और दूसरा प्राइम स्ट्रैंड होता है थ्री प्राइम से फाइव प्राइम। हमेशा क्या होता है, जो थ्री प्राइम से फाइव प्राइम वाला जो स्ट्रैंड होगा वही आपकी आरएनए बनाएगा, ठीक है ना। अच्छा, आरएनए बनने के टाइम पे कुछ चीज़ें होता है, कुछ चीज़ें का मतलब है कि आरएनए से डीएनए को बनाने के लिए एक एंजाइम्स की जरूरत होता है जिसका नाम होता है आरएनए पॉलीमरेज, ठीक है। अच्छा, इस आरएनए पॉलीमरेज जिस एरिया में बाइंड होता है उसको हम बोलते हैं प्रमोटर, ठीक है। अच्छा, प्रमोटर के अलावा और क्या होता है, एक स्ट्रक्चरल जीन, यानी कि डीएनए की वो हिस्सा जहां से आरएनए बनता है हम उसको बोलते हैं स्ट्रक्चरल जीन, ठीक है, स्ट्रक्चरल जीन। और जहां पे ट्रांसलेस ट्रांसक्रिप्शन आके रुकेगा हम उसको क्या बोलेंगे, टर्मिनेटर बोलेंगे, ठीक है। यानी कि प्रमोटर जो हो गया आपकी इनिशिएशन एरिया हो गया, स्टार्टिंग होगा, और टर्मिनेटर में एंड हो जाएगा। और जिस हिस्सा से आरएनए बन रहा है उसको हम स्ट्रक्चरल जीन कहेंगे। यानी कि कुछ ऐसा एरिया होता है, वो टोटल एरिया को हम कुल मिला के बोलते हैं कि ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट। यदि आपको ट्रांस इस टाइम पे डीएनए रेप्लिकेशन मतलब कि gene expression को रोकना है तो आप क्या कर सकते हो, प्रमोटर एरिया में कुछ चीज़ों को बाइंड करवा लोगे, ठीक है ना, ताकि आरएनए पॉलीमरेज आके वहीं पे बाइंड नहीं हो पाएगा। यदि बाइंड नहीं हो पाएगा आगे नहीं चल पाएगा। प्रमोटर के अलावा और एक चीज़ें होता है जिसको हम बोलते हैं ऑपरेटर।
और ऑपरेटर क्या करता है, उनकी बाइंडिंग को और प्रमोट करके मूवमेंट करवाता है आरएनए पॉलीमरेज का, ताकि इस एरिया से आपके आरएनए बन सके। यदि यहाँ पे हम कुछ कर लेंगे, यहाँ पे उनका थोड़ा स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा, आरएनए पॉलीमरेज आगे की ओर मूव नहीं कर पाएगा। यदि आरएनए पॉलीमरेज आगे की ओर मूव नहीं करेगा तो ट्रांसक्रिप्शन कैसे होगा, ठीक है। तो हम हमारे टारगेट यहीं पे रहेगा। तो ऐसे कर सकते हो, ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएशन जब होगा, आरएनए पॉलीमरेज प्रमोटर में बाइंड करता है, ऑपरेटर उनके मूवमेंट को अलाउ करता है, तो स्ट्रक्चरल जीन से मतलब कि पर्टिकुलरली आरएनए बनता है। सो, तो एनी प्रोटीन यदि हम उसमें ऐड करेंगे तो ये चीज़ों को कर सकता है। तो यहाँ ये होता है कि ड्यूरिंग द ट्रांसक्रिप्शन हम क्या कर सकते हैं। उसके बाद आता है कि पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल रेगुलेशन, यानी कि ट्रांसक्रिप्शन तो हो गया, मान लीजिए आपकी डीएनए से आरएनए बन गया, ठीक है, डीएनए था वहां से आरएनए बन गया। अब जैसे मैंने बात की थी कि यहाँ पर स्प्लाइसिंग होना है, यहाँ पर कैपिंग होना है, फाइव प्राइम एंड में कुछ सेवन मिथाइल गुआनोसाइंस करके लगा है, और उसके अलावा उनकी क्या होता है ना, पॉलीएडनाइलेशन होता है, यानी कि उनकी जो पूंछ होता है वहाँ पर बहुत सारे एडेनिल ग्रुप जुड़ेगा, ठीक है, पॉलीएडनाइलेशन। तो ये एक चीज़ होता है। और दूसरा चीज़ है कि ट्रांसपोर्ट, यहाँ उसको हमको रोकना है, ट्रांसपोर्ट हम उसको ट्रांसपोर्ट करने नहीं देंगे, यानी कि ट्रांसपोर्ट करने के लिए जो प्रोटीन यूज होता है उसको हमको डिफॉस्फोराइलेशन करवाना है। तो प्लाइस स्प्लाइसिंग करने नहीं देंगे, स्प्लाइसिंग के लिए बहुत सारे प्रोटीन्स यूज होता है तो उसको करने नहीं देंगे, ठीक है ना। तो इसी तरीके से हम पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल रेगुलेशंस भी कर सकते हैं ट्रांसक्रिप्शन होने के बाद। उसके बाद हम देखेंगे regulation at the translation level. Translation का मतलब होता है कि जब भी आरएनए से, ठीक है ना, आपकी पॉलीपेप्टाइड चेन यानी कि प्रोटीन बनता है, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसलेशन। तो ट्रांसलेशंस के लिए सबसे पहला स्टेप्स क्या होता है, जब भी मान लीजिए ये सेल है, ये न्यूक्लियस है, आपकी आरएनए आ चुका है, ठीक है ना, साइटोप्लाज्म्स को आ चुका है। आने के बाद उनका पहला सबस्टेप पहला होता है कि उनकी जो एंड होता है फाइव प्राइम एंड, वहीं पे राइबोसोम की स्मॉलर सब यूनिट्स ऐड होता है। तो इस एरिया में ऐड होगा। और यहाँ पे एक होता है initiation factor, eukaryotic transcription initiation factor होता है। यदि इस इनिशिएशन फैक्टर को हम फॉस्फोराइलेट कर लेंगे, यानी कि एक फॉस्फोरेट ग्रुप ऐड कर देंगे, तो इनिशिएशन ही नहीं हो पाएगा। तो उनकी बाइंडिंग को हम कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है ना, फॉस्फोराइलेशन करके, ठीक है। तो तभी ट्रांसक्रि मतलब ट्रांसलेशन ही स्टार्ट नहीं हो पाएगा, यहाँ पे भी हम रोक सकते हैं। दूसरा होता है कि पोस्ट ट्रांसलेशनल रेगुलेशन, मान लीजिए प्रोटीन भी बन गया, फिर कैसे रोक सकते हो। Formation of protein from RNA is called translation. Protein formation होने के बाद प्रोटीन में कुछ मॉडिफिकेशन होता है, कुछ केमिकल्स ग्रुप ऐड होता है, और उस टाइम पे यदि हम कुछ ऐसे ऐड करेंगे, मान लीजिए काइनेज एंजाइम्स यूज करेंगे, पर्टिकुलर हिस्सा में कहीं पे फॉस्फेट ऐड कर दिया, तो फॉस्फेट ऐड किया तो ये फॉस्फोराइलेट होके ज़्यादा एक्टिव हो सकता है। यदि कि फॉस्फेट ऐड होने वाला था, हमने क्या करेंगे, फॉस्फेटेज ऐड कर देंगे, तो ये क्या करेगा, फॉस्फेट ग्रुप को रिमूव कर देगा, डीफॉस्फोराइलेशन कर देगा। डी कोई भी प्रोटीन मान लीजिए डीफॉस्फोराइलेशन होने की वजह से इनएक्टिव हो रहा है, ऐसे भी होता है, समझ रहे हो ना। यदि आपने फॉस्फोराइलेशन या तो डी फॉस्फो राइलेशन, ठीक है ना, डी फॉस्फोराइलेशन करके भी उस चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हो। ये था पूरा का पूरा यूकैरियोटिक के gene Regulations के बारे में। थोड़ा हमने प्रोकैरियोटिक के बारे में देख लेंगे। जैसे मैंने आपको बात की थी कि प्रोकैरियोटिक के केस में क्या होता है, साइटोप्लाज्म में सारी चीज़ें होने वाला है, यहाँ पर कोई ट्रांसपोर्ट प्रेशर वगैरह की कोई झंझट नहीं है और आपको को ट्रांसक्रिप्शनल ट्रांसलेशन है, तो इसलिए जो भी रेगुलेट करना है आपको ट्रांसक्रिप्शन लेवल में आपको रेगुलेट करना है। थोड़ा मैं आपको बताती हूँ, जैसे हमने बात किए थे कि उनके अंदर क्या होता है, रेगुलेटर ऐसे रहेगा, promoter operator, promoter operator, structural gene और फाइनली जो होता है टर्मिनेटर, ये तो आपको पता है, ठीक है। अच्छा, तो होता है, मैं एक केस स्टडी लेके आपको समझाती हूँ ताकि आप रिलेट कर पाओगे। होता क्या है, ग्लूकोज की बात करेंगे, जो बैक्टीरिया होते हैं, जैसे आप लोगों का कुछ फेवरेट खाना रहेगा पिज़्ज़ा, आपके पास पिज़्ज़ा अवेलेबल है, खिचड़ी अवेलेबल है, तो ऑब्वियसली क्या आप चॉइस करोगे, तो ऑब्वियसली पिज़्ज़ा चॉइस करोगे। जब तक पिज़्ज़ा है तब तक आप खिचड़ी यूज नहीं करोगे। मान लीजिए पिज़्ज़ा नहीं है, भूख बहुत ज़्यादा लग रहा है, तो उस टाइम में क्या करोगे, खिचड़ी में काम चलाओगे। तो इसी तरीके से कुछ चीज़ें होता है, बैक्टीरिया जो है उनकी जो डीएनए होता है, जब जब तक मीडियम में ग्लूकोज अवेलेबल है तो क्या होता है, तो पर्टिकुलरली एक जीन है, स्ट्रक्चरल जीन की यदि हम बात करेंगे, यहाँ पर ये होता है रिप्रेसर, ये रिप्रेसर से आरएनए बनता है, कुछ प्रोटीन बनता है। इस प्रोटीन जाके ऑपरेटर एरिया को बाइंड कर लेगा, तो बाइंड करेगा, आरएनए पॉलीमरेज मूव नहीं कर पाएगा, ठीक है ना, नॉट मूव, आ, तो इसलिए नो एमआरएनए, तो एमआरएनए नहीं बनेगा, मतलब एमआरएनए नहीं बन रहा है इसका मतलब कि प्रोटीन नहीं बनेगा। तो ये कौन सी कंडीशंस की बात हो रहा है, जब मीडियम के अंदर क्या है, ग्लूकोज प्रेजेंट है, ठीक है। अच्छा, मान लीजिए किसी भी वजह से हमको, मतलब कि बैक्टीरिया को ग्लूकोज नहीं मिला, मीडियम के अंदर लैक्टोज प्रेजेंट है, मीडियम के अंदर लैक्टोज प्रेजेंट है, तो लैक्टोज एंट्री होगा। जैसे क्या हो रहा था ना, रिप्रेसर से कुछ इस तरीके से प्रोटीन बन रहा था और ये जाके ऑपरेटर को मतलब कि बाइंड कर रहा था, ठीक है ना, स्ट्रक्चरल जीन ये आपका हो गया। तो यहाँ पे क्या हो रहा था, ये जाके उसको बाइंड कर रहा था। अभी तो ग्लूकोज नहीं है, अभी लैक्टोज आ गया है ना, मान लीजिए ये लैक्टोज है, तो लैक्टोज जब आएगा, लैक्टोज जाके इसको बाइंड कर लेगा, किसको, ये जो रिप्रेसर प्रोटीन में जो रिप्रेसर मॉलिक्यूल बन रहा था उसके साथ बाइंड होगा। तो ये जब बाइंड हो जाएगा, अभी ये उसको तो पकड़ लिया, तो वो जाके कैसे उसको बाइंड करेगा ऑपरेटर को, तो इसलिए क्या होता है, operator region is now free. अब अभी क्या है, ऑपरेटर रीजन फ्री हो गया, तो आरएनए पॉलीमरेज आराम से मूव करेगा, तो यहाँ से एमआरएनए बनेगा। क्या बात समझ में आ रहा है ना, एमआरएनए से यहाँ पे उनकी प्रोटीन बनेगा, ठीक है ना, ऐसा बनता है, जो कि लैक्टोज को ब्रेक करने के लिए उस ये होता है बीटा गैलेक्टोसिडेज, तो इस तरीके से चीज़ें होता है। जब तक ग्लूकोज मीडियम में अवेलेबल रहेगा तब तक gene expression नहीं होता है। जब ग्लूकोज नहीं है, सिर्फ और सिर्फ लैक्टोज होता है, तो इसलिए gene expression होगा बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम्स। ये जो स्ट्रक्चरल जीन होता है, स्ट्रक्चरल जीन के बारे में थोड़ा बता देती हूँ। ये जेड वाई ए, यानी कि इस वाला हिस्सा को मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ, इस जेड वाई ए, जेड जो होता है बीटा गैलेक्टोसाइडेज बनाता है, ये आपका बनाता है परमिएज, यानी कि ऐसा प्रोटीन बनाता है जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन की परमेबिलिटी को और ज़्यादा इंक्रीज करेगा ताकि मोर मोर लैक्टोज एंट्री हो सके। और ये बनाता है ट्रांस एसिटाइलेज, उनके फंक्शंस अभी पता नहीं है, ठीक है, एसिटाइलेज। तो ये था आपकी जीन रेगुलेशंस के बारे में। आई होप आपको प्रोकैरियोटिक gene expressions क्या होता है और कैसे किया जाता है, यूकैरियोटिक रेप्लिकेशंस क्या होता है, कैसे किया जाता है, सारे चीज़ें समझ में आ रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, आपकी दोस्त के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.